और इसी का परिणाम है कि देखिए मोदी की लहर और राम लहर तो Uttar Pradesh में बैठे भगवान राम, लेकिन उस लहर को कितने बहुत सुनियोजित तरीके से एकदम धार दे रहे हैं, वो योगी आदित्यनाथ का उसमें बहुत बड़ा श्रेय है। और अब आते हैं मनीष जी, जो आज का हम लोग का टॉपिक है कि मुझ मैं भी कह रहा था कि 80 में 80 हो सकती है, लेकिन मुझको मनीष जी चार पांच सीटों में शंका थी कि चार पांच सीटें गड़बड़ हो सकती हैं, पचहत्तर अठहत्तर, कि उनमें से रामपुर की भी एक सीट थी, उसमें से मुरादाबाद की भी सीट थी, उसमें आजमगढ़ की भी सीट थी और उसमें आपके जो मैनपुरी जहां से बहू जी लड़ रही हैं, ये चार पांच सीटें ऐसी थी जिनको मैं मान रहा था कि शायद यहाँ पे गड़बड़ हो सकती है। हाँ, और एक वो क्योंकि वरुण गांधी पिछले साल दो साल से बहका बहका था, तो पीलीभीत की सीट मैं मान रहा था कि अगर वरुण गांधी वहां से लड़ गया तो भाजपा के लिए मुश्किल होगा और वो संभवतः हारेगी उसी। लेकिन आज आज एक ही दिन में जिस, जिस तरह से मामला साफ हुए हैं सारे, कि पीलीभीत से तो वरुण गांधी ने सरेंडर कर दिया कि हाँ वो जो खरीदा था नामांकन पत्र उसको दाखिल नहीं किया, कहा मैं नहीं लड़ूंगा, अपनी माँ को लड़वाऊंगा। और मेनका गांधी का बयान आ चुका है कि मैं सोमवार को सुल्तानपुर पहुंच रही हूँ, मैं चुनाव सुल्तानपुर से लड़ूंगी। तो पीलीभीत का रास्ता साफ, पीलीभीत क्लीन स्वीप हो गई, जितिन प्रसाद वहां पर चुनाव जीत जाएंगे, कम ज्यादा वाला कुछ मामला होगा लेकिन वो जीत जाएंगे। वही स्थिति मनीष जी मुरादाबाद का जो समीकरण है वोटों का, तो वो जरा मुश्किल था मुरा, लेकिन अब जो स्थिति बनी है तो संभवतः भाजपा मुरादाबाद भी जीतेगी, क्योंकि वो कैंडिडेट भाजपा ने बढ़िया उतारा है, सर्वेश सिंह है शायद, वो बढ़िया चुनाव लड़ेंगे। और जो रामपुर था, तो रामपुर में तो वो घर, वो जैसे होता घर के घर को आग लग गई घर के चिराग से, तो वहां तो सारी लंका इनकी जला दी खुद आजम खान ने। तो वहां पर भी रामपुर भी भाजपा अगर जीतेगी तो कोई बहुत ताजुब की बात नहीं है। जो पहले असंभव मैं मान रहा था बहुत मुश्किल है, अब मुझको लगता है कि भाजपा वो भी जीतेगी। तो यूपी की अस्सी में से अस्सी का रिकॉर्ड मेरे ख्याल से बाबा के नाम दर्ज हो जाएगा इस बार।
तो ये ये मतलब उस आजम खान का जो कहता था कि ये तनखैये हैं, तनखैयों से मत डरना, उस आजम खान को खौफ इस बात को लेकर के है कि यदि रामपुर हमेशा के लिए सब हमारे पास से चला गया, अखिलेश यादव को क्यों रामपुर से वो लड़वाना चाह रहे हैं, जिसको अखिलेश ने डर के मारे सरेंडर कर दिया, ये तो बड़ी बात है सर।
हाँ हाँ नहीं नहीं हाँ वो वो उसी से बनी जितनी news चैनलों पे खैराती डिबेट चला रहे कोई मतलब नहीं है, बेसिर पैर की डिबेट चला रहे हैं। देखिए, आज़म खान का राजनीतिक जीवन खत्म हो गया, इतने मामलों में सजा याफ्ता हो गया, अब वो चुनाव वुनाव नहीं लड़ सकता। उसका लड़का भी अब चुनाव वुनाव नहीं लड़ सकता। वो दोनों बाप बेटों का राजनीतिक जीवन खत्म, पटाक्षेप कर दिया योगी बाबा की सरकार ने। अब वो इस लायक नहीं रहेगा कि लड़े। और इसके लिए अगर वो सबसे ज़्यादा दोषी किसी को मानता मतलब ये भाजपा योगी को छोड़ दीजिए तो वो अखिलेश यादव को दोषी मानता है और ये मैं यहाँ की politics बता दूँ जो यूपी की ज़्यादा जानता हूँ ठीक से, कि आज़म खान और अखिलेश यादव के संबंध कभी अच्छे नहीं रहे। आज़म खान हमेशा ये, एक तो अपने आप को मुलायम सिंह की टक्कर का नेता मानता था और आज़म खान के जो संबंध रहे वो शिवपाल से रहे, अखिलेश से कभी, अखिलेश को बड़ा दीनहीन, बड़ी तुच्छ निगाहों से वो देखता था। तो वो एक दोनों के बीच में खटास थी और जब वो जेल वेल काटी है तो अखिलेश ने भी ज़्यादा इनको भाव नहीं दिया। और अब जो आज़म खान की रणनीति है, वो जान रहा कि हम तो गए, हम अब हमारा तो कोई भविष्य राजनीतिक है नहीं, जेल ही में कटेंगे, हो सकता है जेल से ही विदा हो जाए। कि अब वो वो प्रतिशोध की भावना में वो अखिलेश यादव को निपटाने की ठान चुका मनीष जी वो। और ये जो प्रकरण हुआ है पूरा, इसमें अखिलेश यादव ने एक बार फिर इस बात का परिचय दिया कि आज भी राजनीति में पाँच साल Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री रहने के बावजूद अखिलेश यादव आज भी राजनीति में लौंडे हैं और वो जैसा चाहा वैसा नचा दिया आज़म खान ने। मतलब अखिलेश यादव के अंदर कोई राजनीतिक परिपक्वता नहीं आई, कोई राजनीतिक समझबूझ नहीं आई। आज़म खान ने अपना नाटक दिखाकर दोनों सीटें कायदे से सपा की ढा दी। और सबसे दर्शक ये भी समझे कि मुरादाबाद और रामपुर ये दोनों सीटें हारने का मतलब अखिलेश यादव के राजनीतिक जीवन पे एक बहुत बड़ा कलंक हो जाएगा, क्योंकि दोनों जगह पचास परसेंट से ज़्यादा मुस्लिम वोटर है। मैंने कहा ना, मैं इसीलिए उसको थोड़ा टफ मान रहा था। और जिस तरह से भाजपा और मायावती इनकी सेवा के लिए तत्पर है तो ये दोनों सीटें गई और ये दोनों सीटें हारने का मतलब कि अखिले अखिलेश यादव को मुँह दिखाने लायक वो राजनीतिक सर्किल में वो आदमी नहीं छोड़ेगा। और ये भी समझ लीजिए, मैं बिल्कुल उल्टी आपको व्याख्या कर रहा हूँ इस राजनीति की, जो सारे चैनल कर रहे हैं, मैं उसके बिल्कुल विपरीत बता रहा हूँ कि एक तरह से अपरोक्ष रूप से अपनी दोस्ती आज़म खान आज भी निभा रहा है और वो ये ये सारा षड्यंत्र करके इस तरह से अखिलेश को निपटाने के लिए वो आज भी शिवपाल यादव की मदद कर रहा है कि क्योंकि अगर ये दोनों सीटें हारे और अस्सी में अस्सी सीटें हुई भाजपा की तो शिवपाल यादव समाजवादी पार्टी पर लोकसभा चुनाव के बाद कब्जा करेंगे और उस कब्जे में पूरी मदद आज़म खान कर रहा है कि मैं जित, मैं जितना रह के निपटा सकता हूँ, उस तरह से जिस तरह का मनीष जी दोनों जगह पे, मुरादाबाद और रामपुर दोनों जगह पर जिस तरह से प्रत्याशियों को लेकर भ्रम पैदा कराया आज़म खान ने तो ये तो अखिलेश यादव को बहुत पहले समझ में आ जाना चाहिए था कि ये आदमी हमको फंसा रहा है, ये ले जाके गड्ढे में और वो उससे मिलने चले गए और फिर उसके कहने में प्रत्याशी बदल दिया, फिर वहाँ पे दूसरा प्रत्याशी उतार दिया। ये ना कहा ये राजनीतिक लौंडपना जिसे कहने थे तो अखिलेश यादव ने इस वाले प्रकरण को दोनों में दिखाया कि वास्तव में राजनीतिक लौंडे हैं अभी, राजनीतिक परिपक्वता नहीं है और इसीलिए समाजवादी पार्टी की ये दुर्दशा है। छह चुनाव लगातार हार चुके ये सातवां चुनाव बहुत बुरी तरह से समाजवादी पार्टी हारने जा रही है और इसीलिए शिवपाल यादव भी इंतज़ार कर रहे हैं कि चुनाव के बाद देखे क्या होता है। आज़म खान का कितना स्वार्थ था कि अब वो आदमी इससे राजनीतिक बदला ले रहा है कि मैं जितना नाश कर सकूँ वो था। ये जो लोग बता रहे कि आज़म खान नाराज़ थे एस टी हसन से एस टी एस टी हसन से नहीं नाराज़ थे एस टी हसन अगर मुरादाबाद से लड़ता तो एस टी हसन चुनाव जीतता मनीष जी, मैं असलियत बता रहा हूँ आपको। तो आ, वो वहाँ का उसने पत्ता साफ़ कराया आज़म खान ने कि चलो काम खत्म। और वहाँ पे जो वो delhi से लाके मौलवी लाद दिया है उसकी टक्कर में एक दूसरे ने बराबर से पर्चा भर दिया कोई तीसरे ने भी भरा है तो जूते में दाल रामपुर में भी बंटवा दिया आज़म खान ने। तो दोनों जगह ऐसा जो मनीष जी गढ़ पार्टी के गढ़ रहे हैं और उसके बारे में पाँच साल में अखिलेश यादव ये नहीं तय कर पाए कि यहाँ चुनाव किसको लड़वाना है। वहाँ ये इस तरह का फैला है रायता। तो ये ये स्थिति बता रही है कि आपकी यूपी की 80 में 80 और इसका एक और उदाहरण समझ कि congress अभी तक रायबरेली में कैंडिडेट नहीं डिक्लेयर कर पा रही, अमेठी में कैंडिडेट नहीं डिक्लेयर डिक्लेयर कर पा रही, अखिलेश यादव चुनाव लड़ने को तैयार नहीं, शिवपाल यादव चुनाव लड़ने को तैयार नहीं, अपने लड़के को उतार दिया, बदायूं से घोषित शिवपाल यादव किया गया था। तो हाहाकार मचा हुआ है विपक्षी खेमे में।
अब जब अस्सी में अस्सी आप कह रहे हैं तो आजमगढ़ और मैनपुरी भी उसी में आ रहा है, जो छोटा पैजामा बड़ा पैजामा गैंग का है और मैनपुरी जो यादवों का गढ़ है।
हाँ। नहीं नहीं आज आजम आ, नहीं नहीं आजमगढ़
तो पूछ रहे हैं अविनाश जी कि क्या दोनों जगह से भी bjp जीतेगी?
हाँ नहीं नहीं आजमगढ़ अगर अखिलेश यादव ने लड़ते तो संभवतः अखिलेश यादव चुनाव जीतते। अब निरहुआ भारी ना पड़ता अखिलेश पे, लेकिन वहाँ तो खुद ही अखिलेश ने छोड़ दी। तो आजमगढ़ में वो जो धर्मेंद्र यादव उन पर निरहुआ बहुत भारी पड़ेगा निश्चित रही है।
मतलब आपको लग रहा है कि आजम अखिलेश यादव भी rahul gandhi बन गए, मैदान छोड़ चुके हैं और यूपी में कहीं से चुनाव लड़ने के लिए के की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे, चाहे वो मैनपुरी हो, आजमगढ़ हो या फिर जो रामपुर कह रहा है अखिलेश। आप तो बता रहे बढ़िया कि आज़म खान ने पूरे आज़म खान ने अपने चेले असीम रजा को उतारा था रामपुर से, उसे तो जीता जितवा नहीं पाया, अखिलेश को क्या जितवा देते हो आप जो रामपुर में उसे बुला रहे थे।
अब नहीं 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 मनीष जी, अब दर्शक समझ लें कि अभी उसके बाद राम आजम खान ने एक चिट्ठी जो वायरल की है, उसमें उसने कहा ना कि मैंने अखिलेश यादव से कहा था कि और चुनाव राम, रामपुर से लड़ो, रामपुर से चुनाव लड़ने का ऑफर अब तो सार्वजनिक कर दी चिट्ठी आजम खान ने, और उसके बाद अखिलेश यादव वहां से नहीं लड़े, जबकि पचास परसेंट से ज्यादा मैंने कहा मुस्लिम वोटर है वहां पर, केवल बाकी और जो वोटर हैं। तो उसका कारण है, ऐसा नहीं जहां पचास परसेंट मुस्लिम वोटर हो वहां से लड़के अखिलेश यादव चुनाव हार जाएंगे, जरा मुश्किल काम है ये, मतलब फिलहाल आज की तारीख में ये कोई स्वीकारेगा नहीं। लेकिन मनीष जी, अखिलेश यादव को ये अच्छे से मालूम था, जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया कि दोनों के एक दूसरे से बिल्कुल एक दूसरे की शक्ल देखना नहीं पसंद करते, दसियों साल के इतने मधुर रिश्ते हैं दोनों के। तो अखिलेश यादव को एक शंका ये भी थी कि ऐसा ना हो कि मुझको रामपुर से लड़ा के निपटवा दे आदमी, कि ये भी हो जाए कि पचास परसेंट मुस्लिम वोट, उसके बावजूद अखिलेश यादव चुनाव हार गए। तो अखिलेश यादव ने दूर से नमस्ते किया रामपुर को कि नहीं नहीं मैं नहीं लड़ूंगा। और ये होती है कमजोर नेता की निशानी कि उनको अपने अखिलेश यादव को अपनी पर्सनालिटी के बजाय राम आजम खान के नाम पर ज्यादा भरोसा था रामपुर को लेकर, तो इसीलिए पार्टी की दशा है।